बोलो सियावर राम चंद्र की जय प्रणाम सिया राम किया विश्व तल्यान बोलाओ राम सिया राम आया खुशियों का दिन सुहाना लोटा है अपना रामा एयोग्या फिर से सजा सुनों हो रहा है ये हल्ला बैठेंगे राम लल्ला फिर वागा हर घर हर तर पे दिया तू जला दे चल थल सरहद पे भगवा नहरा दे आया है छाया है मन में समाया है यहाभी वहाँ में जाये तो जहाभी गूदे कि राम पल पल में युग युग में हर क्षण में राम हर तन में हर मन में कणकण में राम पल पल में युग युग में हर क्षण में राम हर तन में हर मन में कणकण में राम याराम्सी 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 याराम् दशकों से ये आखे तरस गए आएगा ये तो विश्वास भाई अब जो तू यहाँ लोड़ा है स्वागत गान गाए जिसके लिए मन में कर लजित के हाथ में है जीते भी मरते भी काम काज करते भी सुख भी दुख में हर इग मुख में गर जाए कि ना पल-पल में युग-युग में हर शन में राम हर तन में हर मन में कड़िकन में राम हर दल में हर मन में कड़ कड़ में राम जै जै राम जै शी राम बोलो सियावर राम चंद्र की जै राम सिया राम किया विश्व कल्यान बोलो राम सिया राम आया खुशियों का दिन सुहाना लोटा है अपना रामा आयो ज्या फिर से सजा सुनो हो रहा है ये हला बैठेंगे राम लला फिर वारा राम सिया राम किया विश्व कल्यान बोला राम सिया राम हर खर हर तर पे धिया तू जला दे चल थल सरहत पे भगवा नहरा दे आया है चाया है मन में साम आया है यहां भी वहां भी जाये तू जहां भी गूदे करतब्य परायन स्वरूप में धर्म परायन स्वरूप में 140 करोड देशवासियों के प्रत्दित के रूप में तेज तप और तपश्यर्या के पर्याय के रूप में भारत भारतियता के अगरदूप के रूप में, और साथी साथ सनातन संस्क्रती के ध्वजवाह के रूप में प्रस्तोत हैं, गर्भग्रि में, सनाटशित तोर से जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी पहुँचे हैं कहा जा सकता है कि वह शंकर का तेज लिये आता है सत्य सनातन शाश्वत का वह वेग लिये आता है माथे पर अपने त्रिपुंड सजाकर जगत गुरु भारत का संदेश लिये आता है और वह संदेश है वसुधव कुटुमबकम का वह संदेश है सरवे भवंत सुखिना का वह संदेश है क्रवंतो विश्वमार्यम का वह संदेश है वयम राष्टे जागरे आम पुरोहिता का यानि कि हम राष्ट में जागते रहें और राष्ट निर्माण में हम सनलगने रहें आज इतिहास लिखा जा रहा है सब तो पुरियों में सरवशेष्ट भगवान शिरी राम की जन्मभूम अयुद्या में दिव्व भव नव्व मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के लिए प अनातन संस्कृति के लिए ये भारत के जगत गुरु स्वरूप का भी संकल्प है और आज हम साक्षी बन रहे हैं प्रधान मंत्री साक्षी हो रहे हैं साक्षी भाव से उपस्थित हैं शिरी राम लला के बाल मूर्थ विग्रह के सामने अजय जिस तरह से आब ये प्रधिष्ठा के संकल्प के बाद जो छे ग्रिहस्थ हैं वो इस प्राणप्रधिष्ठा के कारिक्रम को अपनी ओर से जिनोंने लगातार तपस्या की है भूमी पर शयन किया है बिना कोई अन्ड ग्रहन किये लगातार जब से उन्होंने प्राणप्रधिष्ठा का संकल्प लिया है तब से वो 6 के 6 परिवार तपस्या कर रहे हैं आप सभी जानते हैं कि इस वक्त प्रधान मंत्री मोदी भी पिछले 11 दुनों से तपस्या रत हैं और उन्होंने दक्षिन भारत के अलग-अलग मंदिरों में जा करके अपने इस भगवान शी राम अपने इस भगवान शिव का दर्शन किया है और शिव की बात है तो आप देख लिजे कि जो पीछे आचारे इस वक्त आपको दर्शन दे रहे हैं वो काशी से पधा रहे हैं वही काशी जो भगवान राम के सखा हैं वही काशी जहां पर भगवान शिव भगवान राम के स्वामी की रूप में वो जगत कुरू हैं इसलिए काशी भी मगन है क्योंकि काशी सही जोतिशी गड़ेश्वर द्राविड ने इस पवित्र मुहूर्त को निकाला है जिनोंने जो भूमी पूजन का भी जो जोतिशाचारे का महत बताते हुए दिखाला था और इस वक्त आप देखिए कि गर्वग को अपने हाथों में लिए करबद प्रार्थना भग्वान शीराम से भग्वान शीव की धरती से पधारे आचारियों की उपस्तिति में बहुत दिव्वक्षण वर्तमान में कहा जाए तो भग्वान शीव सबसे अत्तिक प्रसंद क्योंकि स्वामी सखा और मित्र ये तीनो ही संबन भग्वान शीव का भग्वान शीराम से आदे अद्भुक्षण आपके समक्ष अद्भुत छण युगांतकारी छण इतिहास में सुरणाचरों में दर्ज होने वाला छण कहा जा सकता है अरुण गान पर महा प्रगतिका अब यह मंगल गान उठा है करवट बदली अंगडाईली सोया हिंदुस्तान उठा है यह संकल्प के सिध्ध होने का दिन है यह हमारे पुर्खों से किये गए वादों का पूर्ण होने का दिन है यह विधाता से दिये गए वचन को पूर्ण करने का दिन है यह उस शपत के पूरा होने का दिन है जब कहा गया कि जन ज सवगंध राम की खाते हैं हम मंदिर भग्व बनाएंगे और आज सवगंध के पूरा होने का दिन है आज विधाता से दी गई शपत का पूरा होने का दिन है आज सदियों की आकांख्षा का पूरा होने का दिन है आज हर्ष का दिन है आज उतकर्ष का दिन है आज अर्चन का दिन है वंदन का दिन है अभिनंदन का दिन है अरपन का दिन है तरपन का दिन है पुर्खों की अभिलाशा के साख्षात होने का दिन है आज सकल मनोरत पूरा होने का दिन है अजय इस ब्रह्मभांड की स्यवा में लगे हुए है मा लक्षमी का प्रादुर्भा हुआ उनी रत्नों में सबसे पहले विष्ट निकला जिसको भगवान शिव ने आज भी धारन किये हुए अपने निलकंट स्वरूप के रूप में सभी भक्तों को दर्शन देते हैं वही से अम्रित भी निकला आज वही अम्रित निकलेगा भगवान शिराम के प्रतिष्ठा के बाद आज कुर्मा वतार के इस पवित्र तिथ पर जिस वक्त आज संकल्प ले रहे हैं पधान मंत्री नरेंडर मोदी संपूर्ण राष्ट की तरफ से संपूर्ण विश्व की तरफ से भगवान की नगरी से पधारे ये आचार मंत्रो चार के बीच में संकल्प करा रहे हैं सपश तोर पर आप देखेंगे कि ये जो आहवान किया जा रहा है जब रगुपति रागव राजा राम पतित पावन सीता राम और आज भगवान रागव के रूप में पधारने वाले हैं वो न रगुपति हैं वो न राजा राम हैं न सीता पति हैं आज सिर्फ और सिर्फ कौशल्या के रागों हैं और बहुत प्रतीक्षित क्षण जब प्राणपतिष्ठा के बाद भगवान शी राम खड़े होकर के कृष्ण स्वरूप में क्रिष्ण वर्ण के रूप में आज भगवान शी राम अपने पांच वर्ष के उस अद्भुत छवी का दर्शन देंगे और साथी साथ पुरानी जो विग्रह है उसके समक्ष जो संपूर्ण जो मानवता है उस वक्त नतमस्तक होगी आप देख रहा है गर्भ गृह पवित्र गर्भ गृह जिसका निर्माण संपन हो चुका है शिखर का निर्माण संपन हो चुका है और यह अद्भुक्षन जब प्रधान मंत्री इस वक्त श्रीराम लला के सामने पहुचने ही वाले हैं बहुत ही पवित्र दिन आज का और द्वादर शी का दिन कल तो पूरी अयोध्या ने एकाद शी की लेकिन ग्यारह दिनों से अपने वरत के जरिये एक तपस्वी की भाहा थी प्रधान मंत्री मोदी ठीक उसी तरह से जैसे भगवान शीराम ने राजा भुशेक से पहले भूम प्रधियों का सारी प्रधियों का सारी प्रधियों का सारी